So hello candidates welcome back to my YouTube channel candidates यहाँ पर आपका इंडियन नेवी की तरफ से आपकी वैकेंसीज आ चुकी है। जैसे आप लोगों को पता होगा कि अब आपका जो भी सिलेक्शन होगा वो आपका अग्निपथ स्कीम के थ्रू ही होने वाला है। तो यहाँ पर देखिए एसएसआर की वैकेंसीज निकाली गई है एंड जो रजिस्ट्रेशन का लिंक है वो ऑलरेडी एक्टिवेट हो चुका है फ़र्स्ट जुलाई से। तो यहाँ पर जाइए आप लोग और अप्लाई कीजिए। देखिए अप्लाई करने का जो लिंक रहेगा वो नीचे मतलब अप्लाई नहीं, वो रजिस्ट्रेशन का लिंक है तो हम लोग नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे तो वहाँ से डायरेक्टली आप लोग जाकर अप्लाई कर सकते हैं। बाकी देखिए जो नोटिफिकेशन है वो भी आ चुका है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में रहेगा तो आप लोग उसको डाउनलोड कर लीजिएगा एंड उसको पूरा रीड आउट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर यहाँ पर नाइन्थ जुलाई को इसको अपडेट किया जाएगा मतलब अपलोड किया जाएगा तो नाइन्थ जुलाई से आप लोग फिर इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसके ऊपर भी इसको देख सकते हैं। जो एप्लीकेशन लिंक का जो है वो देखिए फिफ्टींथ जुलाई से एक्टिवेट होगा तो हम लोग फिफ्टीन जुलाई को उसका लिंक भी डायरेक्टली डाल देंगे तो वहाँ से फिर आप लोग उस पर जाके भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए मतलब बेसिकली कहना ये चाह रहे हैं कि जितना भी अप्लाई करने का नोटिफिकेशन का रजिस्ट्रेशन का लिंक रहेगा, सब कुछ डिस्क्रिप्शन में रहेगा, ठीक है। बाकी टोटल नंबर ऑफ़ वैकेंसीज की बात कर ले तो यहाँ पर two eight double zero vacancies हैं एंड इसमें जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनके लिए यहाँ पर फाइव सिक्सटी वैकेंसीज रहने वाली है और बाकी की मेल कैंडिडेट्स के लिए रहेगी। सैलरी की बात करें तो यहाँ पर फ़र्स्ट ईयर में आपकी जो सैलरी रहेगी वो थर्टी थाउज़ेंड रहने वाली है एंड हर ईयर का आपको पता ही होगा कि चार ईयर के लिए अलग अलग यहाँ पर सैलरी मिलेगी। देखिए अप्लाई जो करना है या तो नीचे डिस्क्रिप्शन में चले जाइए या फिर देखिए ये इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर जाकर भी आप लोग डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं। बाकी इसमें कौन कौन अप्लाई कर सकता है? देखिए ये आपकी ऑल ओवर इंडिया वैकेंसी है तो आप लोग यहाँ पर किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो यहाँ पर अप्लाई कर पाएँगे। बस यहाँ पर सिर्फ़ एक ही कंडीशन है कि जो unmarried male and female candidates है ना, सिर्फ़ वो ही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। आप लोगों की अगर शादी हो चुकी है, एंगेजमेंट वगैरह कुछ हो चुकी है तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई नहीं कर पाएँगे। एजुकेशन क्वालिफिकेशन की अगर हम बात करें तो जो साइंस स्टूडेंट्स हैं सिर्फ़ वो ही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, बिकॉज इन्होंने मतलब ये चीज़ क्लियरली मेंशन है नोटिफिकेशन में, आप लोग देख भी सकते हैं कि यहाँ पर आपका टेन प्लस टू कंप्लीट हो जाना चाहिए एंड यहाँ पर आपका मैथमेटिक्स, फिजिक्स और अभी देखिए तीन सब्जेक्ट बताएँगे, इनमें से कोई अगर एक आपने पढ़ रखा है तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और जो तीन सब्जेक्ट है वो आपके chemistry, biology and computer science, इन तीनों में से कोई एक भी है तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर पाएँगे। बाकी स्टूडेंट्स यहाँ पर नहीं अप्लाई कर सकते। बाकी एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम एज यहाँ पर सेवनटीन पॉइंट फाइव ईयर्स है एंड मैक्सिमम एज यहाँ पर ट्वेंटी थ्री ईयर्स होने वाली। मोर देखिए ज़्यादा क्लियर करने के लिए उन्होंने क्लियरली बता दिया किस डेट से किस डेट के बीच में। तो फ़र्स्ट नवंबर 1999 से यहाँ पर थर्टीएथ अप्रैल 2005 के बीच में अगर आप लोगों का बर्थ हुआ है तो आप लोग यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, इन दोनों डेट्स को भी इंक्लूड करके। ड्यूरेशन ऑफ सर्विस तो यहाँ पर फोर इयर्स है एंड फोर इयर्स के बाद देखिए जो 25 परसेंट जो यहाँ पर हमारे जो सोल्जर्स रहेंगे उनको फिर यहाँ पर परमानेंट कैडर के लिए एनरोल कर लिया जाएगा। और जो बाकी के मतलब आप लोग अप्लाई कर सकते हैं, चाहो तो उसके लिए परमानेंट कैडर के लिए, या फिर नहीं करना चाहते तो मत कीजिए। बट एक चीज़ है इसमें कि <clears throat> देखिए यहाँ पर आपको मतलब जो फोर इयर्स के लिए जो आप जो अग्निवीर्स रहेंगे, फोर ईयर के बाद जैसे आप लोग छोड़ोगे ना तो आपको जो एक्स सर्विस मैन का जो स्टेटस रहता है ना वो यहाँ पर नहीं मिलता, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। और मतलब हर साल आपको यहाँ पर थर्टी डेज़ के लिए लीव मिलेगा एंड बाकी अगर मेडिकल कंडीशन पे कुछ और है तो उसके लिए फिर अलग से छुट्टियाँ मिलती हैं। हाँ जी, अब देखिए सिलेक्शन प्रोसीजर की बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर जितने भी कैंडिडेट्स अप्लाई करेंगे उनकी यही शॉर्ट लिस्टिंग होगी यहाँ पर, मतलब जितना भी ट्वेल्थ पे स्कोर किया गया है उसके बेसिस के ऊपर ही यहाँ पर एडमिट कार्ड आने वाला है। एंड जो ये शॉर्ट लिस्टिंग होगी ये भी स्टेट वाइज होगी, मतलब हर एक स्टेट की अलग अलग निकाली जाएगी। शॉर्ट लिस्टिंग होगी, उसके बाद यहाँ पर फिर एग्जामिनेशन होगा। एग्जामिनेशन के बाद यहाँ पर आपका फिजिकल टेस्ट होने वाला है। फिजिकल टेस्ट में देखिए क्या क्या रहेगा। सबसे पहले मेल कैंडिडेट्स की बात कर लेते हैं। तो रेस रहेगी यहाँ पर 1.6 किलोमीटर की, जो कि आप लोगों को यहाँ पर six minute and thirty seconds के अंदर कंप्लीट करनी रहेगी। उसके बाद स्क्वाट्स रहेंगे ट्वेंटी करने हैं एंड पुशअप्स यहाँ पर आपको ट्वेल्व करने रहेंगे। बाकी जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनकी भी यहाँ पर 1.6 किलोमीटर की रेस रहेगी, जो कि एट मिनट्स के अंदर आपको कंप्लीट करनी है। स्क्वाट्स यहाँ पर फिफ्टीन रहेंगे एंड बेंड नी सिटअप्स, ठीक है, ये आपके टेन रहने वाले हैं। तो ये दोनों हो जाएगा। इसके बाद जो है मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। देखिए जो मेरिट लिस्ट रहेगी ना, वो जो आपका रिटर्न टेस्ट होगा उसमें आपने जितना भी स्कोर किया उसके बेसिस के ऊपर रहेगा। तो आपको जो अच्छे से परफॉर्म करना है वो उसी में ही करना रहेगा, बिकॉज जो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट है वो सिर्फ क्वालिफाइंग नेचर का रहेगा, उसके कोई भी नंबर नहीं जुड़ने वाले हैं। तो इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखिएगा। और देखिए हाँ जी, एक और चीज़, जो मेरिट लिस्ट भी जो बनाई जाएगी ना, ये भी स्टेट वाइज रहेगी। तो आप लोग देख सकते हैं कि अगर जिस अगर किसी स्टेट की जैसे अगर कम कट ऑफ है उसके बारे में हम बता देंगे आपको। अगर आप लोगों को डाउट है तो कमेंट करके हमसे पूछ लेगा, हम बता देंगे कि किसमें अप्लाई करना ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, मतलब किस स्टेट से, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन हो गई। इसके बाद हाइट की बात कर लेते हैं। तो जो मेल कैंडिडेट्स हैं उनकी यहाँ पर हाइट 157 सेंटीमीटर होनी चाहिए, जो फीमेल कैंडिडेट्स हैं उनकी 152 सेंटीमीटर मिनिमम हाइट होनी चाहिए। उसके बाद देखिए अगर आप लोग चश्मा लगाते हैं तो उससे रिलेटेड भी इन्फॉर्मेशन दे रखी है। वैसे तो सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए, बट चश्मा मतलब अगर आप लोग को चश्मा लगा है तो वो max to max six by nine अगर इतना है तो आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। और एक और चीज़ याद रखिएगा, चश्मा लगाने के बाद ना आपका जो विजुअल है वो सिक्स बाई सिक्स होना चाहिए करेक्ट, ठीक है। तो अगर आप लोगों के पास पुराने चश्मे या कुछ वो है तो उसको आप लोग अपग्रेड करा लीजिएगा, या फिर जो आपका अभी प्रेजेंट में जो नंबर है उसके हिसाब से बनवा लीजिएगा। हाँ जी, अब कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की बात कर लेते हैं। तो देखिए जो आपका एग्जामिनेशन और फिजिकल फिटनेस टेस्ट रहेगा ये आपका मिड अक्टूबर में यहाँ पर किया जाएगा। उसके बाद मेडिकल एंड ज्वाइनिंग जो आपकी रहेगी वो नवंबर मंथ में मतलब उसको कंप्लीट कर दिया जाएगा। ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर तक यहाँ पर जो मेरिट लिस्ट है वो बना दी जाएगी। इसका जो ट्रेनिंग रहेगी ये I N S Chilka Odisha में आपकी होने वाली है। एंड फीस देखिए यहाँ पर कोई भी फीस नहीं लगेगी, तो ये काफ़ी बड़ा एडवांटेज है एक।
एंड हाँ जी, देखिए पेपर की बात कर लेते हैं, यहाँ पर हम आपको दोनों बता देते हैं एसएसआर और एमआर के लिए। तो एसएसआर देखिए जो आपका रहेगा, उसमें जो पेपर रहेगा वो बाईलिंगुअल होने वाला है मतलब हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही आपका पेपर आएगा और ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा। एंड किस सेक्शन से आएंगे तो यहाँ पर मैथ्स रहेगा, इंग्लिश, जीके और रीजनिंग, इन चारों सेक्शन से रहने वाला है। एंड टोटल जो ड्यूरेशन मिलेगा वो सिक्सटी मिनट्स मिलने वाला है। एंड मतलब पेपर का जो स्टैंडर्ड रहेगा वो ट्वेल्थ बेसिस के ऊपर ही रहने वाला है। बाकी जो एमआर है वो भी आपका बाईलिंगुअल होगा एंड इसमें दो ही सेक्शन आएंगे, एक रहेगा आपका साइंस एंड मैथमेटिक्स एंड दूसरा जीके का। एंड जो इसका जो स्टैंडर्ड रहेगा वो टेंथ बेसिस के ऊपर रहने वाला है एंड जो ड्यूरेशन मिलेगी वो थर्टी मिनट्स मिलेगी, ठीक है। एंड हाँ जी, एक और चीज़ देखिए, जो जॉब लोकेशन रहेगी वो आपकी ऑल ओवर इंडिया ही रहने वाली है, मतलब आपको पूरे इंडिया में यहाँ पर कहीं पे भी पोस्टिंग दी जा सकती है, ठीक है। तो देखिए जितनी भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी वो सारी हमने यहाँ पे प्रोवाइड कर दी है। होप सो आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना ज़्यादा हो सके इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा, ठीक है कैंडिडेट्स। तो अब हम लोग आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।